हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे डिस्प्लेसमेंट थिकनेस के बारे में कि हमारी डिस्प्लेसमेंट थिकनेस क्या होती है और इसके डेरिवेशन के बारे में हम बात करते हैं। तो हमारी पहले डिफिनीशन हम देख लेते हैं। डिफिनीशन हमारी क्या कहती है डिस्प्लेसमेंट थिकनेस की? It is defined as a distance measured perpendicular to the boundary by which the main free stream is displaced on account of formation of boundary layer. It is denoted by star delta. अभी कुछ समझ में नहीं आया होगा कि मैंने क्या कह दिया और डिफिनीशन क्या कह रही है। आइए देखते हैं। सपोज that मैंने मान लिया कि ये हमारी कोई स्ट्रिप है, ये हमारी प्लेट है, ओके, ये हमारी प्लेट है। जब हमारा ये बाउंड्री लेयर है, ये बाउंड्री लेयर हमारी कब फॉर्म होगी? जब हमारा कोई लिक्विड क्या होगा, कोई भी लिक्विड में जब हम कोई प्लेट इंटर करते हैं, जब हमारा उसमें वाटर टच होता है तो हमारा क्या होता है, एक बाउंड्री लेयर फॉर्मेशन होती है। जो हमारी बाउंड्री लेयर फॉर्मेशन, फॉर्मेशन होगी उसमें कितना डिस्प्लेसमेंट थिकनेस हमारा फाइंड होगा वही हमें इसमें फाइंड करना है। सपोज that मैंने, मैंने मान लिया कि जो हमारी ये पहले वेलोसिटी थी यू थी, ये हमारी क्या है, स्ट्रीम फ्री, फ्री वेलोसिटी है। अभी क्यों? क्योंकि अभी ये प्लेट से हमारी टच नहीं है। ये हमारी क्या है, ये हमारी क्या है, बाउंड्री लेयर है। ये हमने मान लिया ये हमारी क्या है, बाउंड्री लेयर है। मैंने मान लिया एक्स डिस्टेंस पे एक्स मैंने सेक्शन मान लिया ये, और कुछ हमारा ये ऐसे हमारा फाउंड हो रहा है। जो हमारा, जहाँ हमारा सेक्शन नीचे टच होगा वह हमारी क्या होगी, वेलोसिटी भी क्या होगी, जीरो होगी। ठीक है। जब मैंने क्या किया, इसको ड्रॉ किया, एक मैंने सेक्शन मान लिया इसको स्ट्रिप को वाई डिस्टेंस पे, ये मान लिया मैंने क्या इसका डी वाई है, ओके, और ये डिस्टेंस मैंने मान लिया ये हमारी क्या है, डेल्टा है, और ये हमारी क्या है, स्टेशनरी एक प्लेट है। जब क्या है, ये जो हमारी वेलोसिटी है अभी ये स्ट्रीम फ्री वेलोसिटी है। जो हमारी वेलोसिटी क्या होती है, इसमें टच होती है स्ट्रीम प्लेट में, तो हमारी जो अंदर की वेलोसिटी है वो क्या होगी, रिड्यूस हो जाएगी। रिड्यूस क्यों होगी? क्योंकि बहुत सारे विस्कस लॉसेस हैं, फ्रैक्शन लॉसेस हैं, वो क्या करेंगे, वेलोसिटी को हमारे क्या कर देंगे, रिड्यूस कर देंगे। तो हमने जो वेलोसिटी मान ली इसकी अंदर की जो वेलोसिटी है वो हमारी क्या है, यू है। और जो हमारी डेंसिटी है, फ्लूइड की डेंसिटी, वो मैंने मान लिया हमारी क्या है, ये रो है। अब हम देखते क्या हैं, अगर हम मास फ्लो रेट की बात करें कि जो हमारी ये स्ट्रिप मैंने कंसीडर की है, इसमें मास फ्लो रेट कितना आएगा, कितना हमारा फ्लूइड जो है इससे पास होगा, तो हमारा जो मास फ्लो रेट आएगा स्ट्रिप के थ्रू, तो मैं कह सकता हूँ कि mass flow rate through elementary strip.
कितना होगा, rho U and D Y. जो मैंने ये हमारा एरिया है, जो मैंने स्ट्रिप मान ली है, ये हमारा क्या है, थ्री डायमेंशन है। थ्री डायमेंशन का मतलब जो हमारा एरिया इसका निकल के आएगा, एरिया वो निकल के आएगा, मैंने मान लिया बी है और ये क्या है, डी वाई है, बट इसको मैंने यूनिट मान लिया, एक मैंने मान लिया कि ये यूनिट लेंथ है, तो मैंने इसको मान लिया डी वाई। तो मैंने जो एरिया कंसिडर किया density into velocity into area D Y. ये तो हमारा था जब हमारी क्या थी, स्ट्रिप से पास हो रही थी। अगर मैं सपोज मान लूँ जो हमारी ये लेयर है, हमारी ये प्लेट ना हो, जो हमारी प्लेट नहीं होगी तो हमारी क्या होगी, जो हमारा वेलोसिटी का फॉर्मेशन होगा, फ्लो, वो क्या होगा, बहुत तेज़ी से होगा। कहने का मतलब जो हमारी रो रहेगी वो सेम रहेगी, एरिया भी हमारा सेम रहेगा, बट वेलोसिटी हमारा चेंज हो जाएगा। तो हम कह सकते हैं mass flow rate through the elementary strip the plate was not there. Okay, तो मैं कह सकता हूँ when plate was not there then mass flow rate, तो हमारा मास फ्लो रेट क्या होगा, जब कोई विस्कस फोर्स नहीं लगेगा तो हमारी वेलोसिटी जो रहेगी वो रहेगी हमारी कैपिटल यू, क्योंकि वेलोसिटी क्या होगी जो हमारी डिक्रीज हो जा रही थी यहाँ। तो हम मास फ्लो रेट हमारा क्या देखते हैं, वो निकल के आएगा rho U and D Y. Okay, हम यहाँ क्या देख रहे हैं कि अगर हम इसकी लॉस की बात करें, क्योंकि ये हमारा मैक्सिमम वेलोसिटी से हमारा जो फ्लूइड है वो फ्लो हो रहा था, और जो हमारा एलिमेंट्री स्ट्रिप था वहाँ हमारा क्या हो रहा था, रो यू डी वाई हो रहा था, मास फ्लो रेट। अगर हम बात करें रिडक्शन ऑफ मास हमारा कितना हुआ फ्लो रेट पे, तो कह सकते हैं हम कि reduction of mass, mass flow rate through elementary strip, तो मास फ्लो रेट हमारा कितना होगा, जो हमारा रिडक्शन होगा मैक्सिमम माइनस मिनिमम, तो अगर इसको रिड्यूस करते हैं तो कितना आएगा, rho U D Y minus rho U D Y. अगर हम कॉमन ले लें rho U U and D Y, ठीक है। अगर हम इसकी जो हमारा रिडक्शन मास हुआ, अगर हम टोटल मास की बात करें कि हमारा रिडक्शन कितने हो, क्या करेंगे हम इसका इंटीग्रेशन कर देंगे इस हाइट तक। ओके, तो मैंने इंटीग्रेशन किया, मैं बात करता हूँ इसमें टोटल रिडक्शन की, total reduction of mass तो जब मैं टोटल बात करूंगा तो क्या करूंगा, zero to delta rho U U D Y. अब हम बात करते हैं कि इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट की डिस्प्लेसमेंट थिकनेस की जो मैं बात कर रहा था। अगर मैं ध्यान से देखूं तो अगर हमारा कोई भी एलिमेंट्री स्ट्रिप ना हो या फिर हमारी कोई जो हमारी वॉल थिकनेस फाइंड हो रही है ना होता, तो हमारा क्या होता, जो हमारा वेलोसिटी का फॉर्मेशन होता कुछ इस तरीके से होता, इस तरीके से होता। कहने का मतलब ये जो हमारा फॉर्मेशन हो रहा है ये हमारा क्या हो रहा है, एक लॉस हो रहा है। ओके, ये जो हमारा फॉर्म हो रहा है ये लॉस हो रहा है। वो जो ये लॉस होगा हमारा वो क्या होगा, वो कंपनसेट करेगा इस ऊपर के पोर्शन पे। ओके, ये क्या करके कंपनसेट करेगा। सपोज that मैंने कहने का मतलब अगर ये हमारा दस है, माइनस दस है, तो ये जो हमारा कंपनसेट करके ये इक्वल करके ये बराबर यहाँ हमारा क्या करेगा, लिक्विड फ्लो करेगा। कहने का मतलब माइनस दस के। तो ये मैंने मान लिया क्या है, स्टार डेल्टा है। तो जो हमारी स्टार डेल्टा ये हमें फाइंड करना है, यही हमारी कहलाएगी डिस्प्लेसमेंट थिकनेस। तो मैं अगर देखूं तो ये जो हमारा लॉस हो रहा है, जो हमारा ये लॉस होगा मास फ्लो रेट का, वो क्या होगा, इस रेट के, ये जो हमारी स्टार डेल्टा है वो क्या होगा, इसके बराबर होगा। तो अगर हम देखें, बात करें loss of mass of fluid per second flowing the distance, the distance star delta, तो ये कितना आएगा, जो हमारा मास फ्लो रेट होगा। हम क्या देख रहे हैं कि जो हमारी जो ये लेयर है इसके ऊपर से हमारा क्या जो होगा फ्लूइड हमारा क्या हो रहा है, फ्लो हो रहा है, तो हमारी जो वेलोसिटी होगी वो क्या होगी, हमारी यू होगी। तो हमारा जो निकल के आएगा वो फ्लो रेट वो निकल के आएगा rho U and star delta. अगर हम देखें वो ये, ये हमारी इक्वेशन मैं मान लेता हूँ वन है और ये हमारी क्या इक्वेशन टू है। तो अकॉर्डिंग टू डिफिनीशन क्या होगा, हमारी दोनों इक्वेशन क्या होगी, इक्वल होगी। अगर हम दोनों इक्वेशन को इक्वल करते हैं, क्योंकि ये हमारा फ्लो रेट है, जो हमारा लॉस फ्लो रेट हो रहा है और जो हमारी स्टार डेल्टा फॉर्मेशन हो रहा है, वो दोनों क्या है हमारे इक्वल होंगे। तो हम देखते हैं तो निकल के क्या आएगा, मैंने निकाला था rho U star delta, okay, and zero to delta rho U U and D Y. Rho से रो हमारा क्या होगा, हमारा कैंसिल हो जाएगा। हमें फाइंड क्या करना है, डिस्प्लेसमेंट थिकनेस के बारे में। तो हमारी डिस्प्लेसमेंट थिकनेस क्या है, ये है star delta, तो zero to star and U, U and U, ठीक है। ये हमारा क्या है, कैपिटल ए, हमारा क्या है, स्मॉल है। तो हम देखते क्या है, जो हमारा निकल के आएगा वो क्या होगा, ये माइनस हो जाएगा, ये स्मॉल एंड ये हमारा क्या है, कैपिटल, ये निकल के आएगा डी वाई। तो हमारी जो डिस्प्लेसमेंट थिकनेस होगी वो हम निकल निकल के आएगी, sorry, star delta zero to delta one minus small U upon capital U into D Y. हमें इस कॉन्सेप्ट को मेनली याद रखना पड़ेगा, ये कॉन्सेप्ट हमारा हर जगह काम देगा कि जो हमारा ये लॉस हो रहा है वो हमारा स्टार डेल्टा के क्या होगा, बराबर होगा। Thank you watching this video. Displacement thickness तो जरूर देखें। बात करते हैं मोमेंटम थिकनेस की। जैसे कि हमने पुराने वीडियो में बात किया था कि हमारी क्या है, ये कोई हमारी स्ट्रिप है, एलिमेंट्री स्ट्रिप है, जो हमारी क्या है वाटर में है। अगर हमारा वाटर फ्री वेलोसिटी से भी हमारा मूव कर रहा है तो इसकी जो हमारी वेलोसिटी वो हमारी क्या है, यू है, ठीक है। अगर वेलोसिटी इस प्लेट से क्या होगा, पास करेगा तो क्या करेगा, एक बाउंड्री लेयर फॉर्मेशन हो जाएगी। तो जो हमारी बाउंड्री लेयर फॉर्मेशन होगी, अगर सपोज that मैं एक एग्जांपल लूँ, अगर बाउंड्री लेयर ना हो, फॉर्मेशन ना हो, तो हमारी जो वेलोसिटी का फॉर्म फॉर्मेशन होगा कुछ इस, इस टाइप के होगा, यानी कोई भी इसमें चेंजेस नहीं आएगा, ना भी कोई भी हमारा क्या होगा, रिडक्शन होगा। लेकिन जब हमारी स्ट्रिप कंसिडर हो जाती है इसमें, तो क्या करती है, एक बाउंड्री लेयर फॉर्मेशन होती है। तो मैंने मान लिया कोई एक सेक्शन मान लिया मैंने डिस्टेंस पे ये, और ये जो हमारी फॉर्मेशन हो रहा है कुछ ऐसा हो रहा है। इस पॉइंट में हमारा क्या है, ये हमारी क्या है, एक जीरो पॉइंट पे है, बट एक वाई डिस्टेंस पे मैंने मान लिया ये हमारी क्या है, एक प्लेट है। ओके, प्लेट की वाई डिस्टेंस, वाई डिस्टेंस पे मैंने एक स्ट्रिप से कंसीडर कर ली जो हमारी क्या है, ये डी वाई है, और ये हमारा क्या है, ये हमारा क्या है, डेल्टा है, ये हमारा क्या है, डेल्टा है। ऐसा कि जैसे कि हमने पुराने वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, अगर जो हमारी वेलोसिटी का डिस्ट्रीब्यूशन है वो क्या था, अभी यू है, लेकिन जब हमारा बाउंड्री लेयर फॉर्मेशन होगी तो वेलोसिटी क्या हो जाएगी, हमारी डिक्रीज हो जाएगी। तो वो मैंने वेलोसिटी मान ली, वो क्या है, स्मॉल you है। तो हम देखते क्या है, अगर इसका हम फ्लो रेट देखें, मास फ्लो रेट क्या होगा जो हमारी स्ट्रिप से जाएगा, देखें तो देखें मास फ्लो रेट हमारा क्या निकल के आएगा। तो मैं बात करता हूँ mass flow rate through elementary strip, elementary strip वो कितना निकल के आएगा, rho U and D Y. जो हमारा ये एरिया था, जो मैंने स्ट्रिप कंसीडर की है डी वाई, वो मैंने मान लिया था, वो हमारा क्या है, एक यूनिट लेंथ है उसकी। तो जो एरिया निकल के आएगा वो हमारा निकल के आएगा डी वाई। ये तो हमारा मास फ्लो रेट है। अगर हम बात करें मोमेंटम पर सेकंड हमारा कितना आएगा, अगर एक चीज़ आपने देखी है, जब ये हमारा जो मास फ्लो रेट है वो क्या करेगा, अगर डिक्रीज होगा तो मोमेंटम भी आल्सो हमारा क्या होगा, डिक्रीज होगा। तो मोमेंटम पर सेकंड हम बात करेंगे, momentum per second of this fluid, uh, to boundary layer, boundary layer तुम्हारी जब बाउंड्री लेयर हमारी फॉर्मेशन हो रही है तो मोमेंटम पर सेकंड हमारा कितना पास होगा एलिमेंट्री स्ट्रिप से, तो क्या होगा rho U D Y into U, तो ये निकल के आएगा हमारा rho U square and D Y. Okay, suppose that मैंने मान लिया कि अब हमारा क्या है, जो फॉर्मेशन हो रहा है लेयर का वो ना हो, कोई प्लेट ना हो, तो हमारा जो मूवमेंट होगा हमारा वेलोसिटी फॉर्मेशन का वो कोई इस टाइप का होगा। कहने का मतलब कोई भी रिडक्शन उसमें नहीं होगा, तो वो हमारा निकल के आएगा you. Okay, next हम देखते क्या हैं, तो अगर हम देखें momentum, momentum per second of the same mass of fluid entering the boundary layer, जब क्या होगा कोई फॉर्मेशन हमारा नहीं हो रहा है तो हमारा क्या निकल के आएगा, rho U and U and D Y. Okay, अगर देखिए जो हमारा लॉस होगा वो कोई कितना निकल के आएगा, loss of momentum maximum, maximum हमारा कितना था U and D Y, lower हमारा कितना रहा था जब हमारी स्ट्रिप थी तो you square D Y निकल के आ रहा था, तो हमारा ये निकल के आएगा U and small U D Y. अगर हम टोटल मास की बात करें, टोटल मास का जो हमारा रिडक्शन होगा वो क्या हो रहा था कि पूरी बात का बात करें तो क्या होगा, इसकी इंटीग्रेशन कर दें हम zero to delta total loss, total loss कितना होगा मोमेंटम पर सेकंड का, वह निकल के आएगा zero to delta rho U common ले लिया मैंने इसमें और निकल गया U and small U and D Y. अब बात करते हैं मोमेंटम थिकनेस की। तो मैंने जैसे पुराने वीडियो में डिस्कस किया था, जो हमारा मोमेंटम थिकनेस कुछ जो हमारी बाउंड्री लेयर फॉर्मेशन हो रही थी ये वो लॉस क्या होगा, इस लॉस के जो स्टार डेल्टा था वो क्या रहा था, डिस्प्लेसमेंट के बराबर हो रहा था। तो कहने का मतलब अगर यहाँ हमारा दस है तो ये भी हमारा दस का इक्वल कर रहा था। ओके, तो अगर हम बात करें इसके डिस्प्लेसमेंट की, जो फ्लूइड हमारा लॉस हो रहा है डिस्टेंस, तो कितना निकल के आएगा, तो लॉस ऑफ मोमेंटम कितना आएगा, loss of मोमेंटम पर सेकेंड। जब डिस्टेंस हमारी कितनी है, थीटा है, थीटा या फिर हम कह सकते हैं स्टार, डबल स्टार, तो ये निकल के आएगा हमारा कितना, rho theta and U square. अब क्या होगा, जो हमारी ये इक्वेशन है वन और टू, ये हमारी क्या होगी, बहुत इक्वल होगी, तो ये निकल के आएगा हमारा equation theta U square and rho U, U minus small U D Y. हम क्या करते हैं, फाइंड किया रो टू रो हमारा क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, थीटा हम फाइंड करते हैं। अब हमने you common ले लिया तो ये क्या निकल के आएगा, स्मॉल you और ये हमारा कैपिटल यू, कॉमन लिया था one minus small U upon capital U into D Y. This is called the momentum thickness. अब आपको मैं डिफिनीशन दिखाता हूँ इसकी, क्योंकि पहले डिफिनीशन समझ में नहीं आ रही थी। अब देखना डिफिनीशन हमारी क्या कर रही थी, it is defined as a distance, वह हमारी डिस्टेंस होगी measure the perpendicular to the boundary of a solid body. जो हमारी सॉलिड बॉडी है उसके परपेंडिकुलर जो हमारी डिस्टेंस फाइंड होगी, which the boundary should be displace compensate. जो हमारा ये फॉर्मेशन हो रहा था, जो हमारा इस स्ट्रक्चर में जो ये हमारा लॉस हो रहा था, वो उसको क्या कर रहा था, कंपनसेट कर रहा था, ठीक। तो क्या कह रहा है, compensate the reduction in momentum of the flowing fluid account of boundary layer formation. This is called the momentum thickness and is denoted by the theta. Thank you. Thickness के बारे में जैसे कि हमने पिछले दो वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं डिस्प्लेसमेंट थिकनेस क्या होती है और मोमेंटम थिकनेस क्या होती है। आज हम बात करेंगे एनर्जी थिकनेस के बारे में, थोड़ा शॉर्ट बात करेंगे क्योंकि पिछले दो वीडियो में हमने सारी डिटेल से डिस्कस कर चुके हैं। तो आज हम बात करते हैं it is defined as a distance measured the perpendicular to the boundary of a solid body. हमें क्या करना है, एक डिस्टेंस है to measure the perpendicular boundary solid body by which boundary should be displaced at compensate for the reduction in kinetic energy of the flowing fluid on account of boundary layer formation. It is denoted by the delta E. हम डेफिनेशन के बारे में डिस्कस कर चुके हैं, हम देखते हैं आगे। तो जैसे कि हमें पता है क्या हो रहा था, ये हमारा you velocity से हमारा कोई फ्लूइड फ्लो कर रहा है, ये हमारी प्लेट है। तो जो हमारा वेलोसिटी से फाइंड करेगा, जो हमारा इसमें आता है स्ट्रिप पे, तो हमारी वेलोसिटी क्या उसकी रिड्यूस हो जाती है। हमारी वेलोसिटी हमारी यू थी। जो बाउंड्री लेयर का फॉर्मेशन था वो हमारा ऐसा था, हमने क्या लिया था, ये स्ट्रिप कंसीडर की थी, वो हमारी वाई डिस्टेंस पे कितनी कितनी थी हमारी डी वाई थी। जो हमारा रिडक्शन था वो हमारा कंपनसेट होकर क्या कर रहा था, ये इस साइड से फ्लो हो रहा था, और जो हमारी एनर्जी थी इसको मैंने मान लिया था ऐसी है, यही हमें क्या करना है, फाइंड करना है। तो हम देखते क्या हैं, एक बात और, अगर कोई फॉर्मेशन नहीं होगा तो हमारा का जो फ्लो होगा वो कुछ इस, इस टाइप का होगा। कहने का मतलब उसमें कोई भी रिडक्शन नहीं होगा। तो हम देखते क्या हैं, मास फ्लो रेट सब फाइंड करेंगे हम।
तुम्हारा क्या निकल के आएगा, mass of flow per second through elementary strip. जो हमारी एलिमेंट्री स्ट्रिप हमने कंसीडर किया है, इसमें मास फ्लो रेट हमारा कितना होगा, वो होगा रो यू डी वाई। ये कहाँ से आएगा, ये मैंने डिस्कस कर चुका है। रो हमारी क्या है, डेंसिटी है, you velocity है, और मैंने जो यूनिट विड्थ मान ली है इसकी, इसलिए हमारे जो एरिया हमारा आया वो आया हमारा डी वाई। हमें फाइंड क्या करना है, इसकी एनर्जी फाइंड करनी है। तो हम बात करते हैं इसकी kinetic energy of this fluid inside the boundary layer. तुम्हारी एनर्जी इनसाइड बाउंड्री लेयर कितनी होगी, वो मैंने मान लिया one by two M square U square. तुम्हारी कितनी निकल गई एम, हमारा जो मास का फ्लो रेट है वो कितना निकल के आएगा, rho U and D Y. हमने स्मॉल you क्यों लिया है, क्योंकि जो हमारे इनसाइड है, जो हमारा वेलोसिटी है वो हमारा क्या है, स्मॉल you है। नेक्स्ट जो हमारा फॉर्मेशन होगा, जो हमारा फ्लो है, जो हमारी बाउंड्री लेयर का फॉर्मेशन नहीं होगा तो हमारा जो फ्लो होगा वो कितना होगा, तो similarly kinetic energy of same mass, mass तो हमारा सेम रहेगा, चेंज क्या होगी, ओनली वेलोसिटी। तो same mass of fluid before entering the boundary layer, boundary layer वो कितना हो जाएगा, वन बाई टू। हमारा जो मास का फुल फ्लो रेट है, मास हमारा कितना निकलेगा, rho U and D Y, ये तो हमारा सेम रहेगा, चेंज क्या हो रही है ओनली वेलोसिटी, तो जो हमारा ये था ये हमारा रहेगा कैपिटल यू। अभी मैंने क्या माना था, स्मॉल you. अब हम बात करते हैं इसकी लॉस की। तो लॉस ऑफ काइनेटिक एनर्जी कितना होगा, जब हमारा क्या हो रहा है, एलिमेंट्री थ्रू के, एलिमेंट्री स्ट्रिप के थ्रू पास होगा, तो काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी, one by two rho U D Y U square. ये हमारी मैक्सिमम है क्योंकि कोई भी लॉस नहीं हो रहा था इसमें। जब फॉर्मेशन हो जाती है minus one by two rho U and D Y, and ये हो गया हमारा स्मॉल you. मैंने क्या किया, इसमें कॉमन लिया तो कितना निकल के आएगा, one by two rho U and U square minus U square and D Y. अब हम बात करते हैं टोटल काइनेटिक एनर्जी की। टोटल काइनेटिक एनर्जी क्या करेंगे, जो हमारी ये डिस्टेंस फाइंड हुई थी इसको क्या करेंगे, हम इंटीग्रेशन कर देंगे, तो हमारा क्या होगा, ये पूरा फाइंड हो जाएगा। तो मैंने इंटीग्रेशन किया जीरो टू डेल्टा। बात करते हैं total, total loss of kinetic energy. तो क्या हमारा फाइंड होगा, zero to delta one by two rho U small, capital U square minus small U square into D Y. अब हम देखते क्या हैं कि जो हमारा ये लिक्विड का लॉस था, तो हमारा जो कंपनसेट हो गया, हमारा लिक्विड का फ्लो होगा वो क्या होगा, दोनों क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो हम देखते क्या हैं, मैंने मान लिया कि जो डिस्टेंस थी वो हमारी कितनी थी, एस ई थी। Okay, S be the distance by which, by which plate is displace, ये कह सकते हैं, uh, to compensate for reduction in kinetic energy. Okay, तो ये मैंने मान लिया। तो ये हमारा कितना निकल के आएगा, जो हमारा लॉस होगा, लॉस ऑफ काइनेटिक एनर्जी, ये कितना निकल के आएगा, वन बाई टू। हमारी वेलोसिटी कितनी होगी, यू होगी, क्योंकि जो हमारी लेयर के फॉर्मेशन था उसके अप हमारा जो लिक्विड फ्लो हो रहा है, तो ये मैंने मान लिया S E delta E and ये you square. ये हमारी इक्वेशन मान लिया टू और मैंने इस इक्वेशन को मान लिया वन। ये क्या होंगे, दोनों क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो वन और टू को जब मैंने इक्वल किया, इक्वेशन वन एंड टू, तो क्या निकल के आएगा, one by two rho U delta E इस U square equal to zero to delta one by two rho U capital minus small D Y. हम क्या देखते हैं इसमें क्या होगा, कुछ कैंसिल हो रहे हैं। देखा जाए तो रो और यू हमारे क्या हो रहा है, कैंसिल हो रहा है, वन बाई टू मैंने कैंसिल कर दिया, ये निकल के आएगा ई जीरो टू डेल्टा। मैंने क्या किया, इसमें you square common लिया तो ये निकल के आएगा U and U one minus small U and capital U into D Y. ये हमारा आ गया एनर्जी थिकनेस। ये फार्मूला आपको याद रखना है क्योंकि न्यूमेरिकल में ये काफ़ी हेल्पफुल होंगे। Thank you watching this video में, जिसे हम कहते हैं मोमेंटम इंटीग्रल इक्वेशन। आइए हम डिटेल से डिस्कस करते हैं इसके बारे में। वॉन कार्मन इक्वेशन हमारी क्या कहती है, कोई भी हमारी जैसे ये थिन प्लेट हमने मान लिया, ये हमारी क्या है, थिन स्मूथ हमारी प्लेट है। ओके, ये हमारी प्लेट है, तब हम क्या करते हैं, जब हमारा कोई ये प्लेट ऐसा कोई फ्लूइड में ड्रैग करता है या तैरता है तो हमारी क्या होती है, कोई ऐसा सेपरेशन हमारा फाइंड करता है। जो हमने एक एलिमेंट मान लिया वो हमारा क्या है, ए बी एंड सी, और हमारा ये क्या है, डी है। तो जो हमारी बाउंड्री लेयर है ये हमारी क्या है, हमारी एक ये हमारी बाउंड्री लेयर फॉर्मेशन हो रही है। और जो हमारा इसका वेलोसिटी है, स्ट्रीम वेलोसिटी, वो मैंने मान लिया यू है। ओके, ये मैंने एक स्ट्रिप मान लिया है और ये जो हमारी डायरेक्शन है इस पॉइंट से जो हमारी स्मूथ प्लेट है वो मैंने मान लिया एक्स है। इसको और मैं एक डिटेल से फिगर ड्रा करूं तो कुछ इस तरह बनेगा। सपोज it ये मैंने मान लिया डी एक्स है, ये डी एक्स, और कुछ इस तरह का ये हमारा फाइंड होगा ये। तो क्या होगा, जब हमारा कोई फ्लूइड है जो हमारा इस प्लेट के अपोजिट में जाएगा तो क्या होगा, एक हमारा फोर्स जनरेट होगा, ठीक है। तो ये हमारा क्या होगा, ये हमारा क्या होगा, शेयर फोर्स होगा। ओके, मैंने मान लिया जो हमारा स्ट्रक्चर कुछ बनता है वो इस तरह बनता है, जो लेयर का जो हमारा कोई फ्लूइड हमारा क्या हो जाता है, बहता है। मैंने मान लिया इसका ये हमारी जो वेलोसिटी है हमारी यू है। ओके, और ये हमारी वेलोसिटी क्या थी, यू थी, कैपिटल और स्मॉल। ओके, ये मैंने मान लिया डी वाई है स्मॉल, और ये मैंने मान लिया पूरा ये हमारा क्या है, डेल्टा है, and this distance is a y. Okay, ये अब अगर हम बात करें कि जो हमारा मास रेट ऑफ फ्लूइड हमारा कितना एंटर करेगा एडी में, तो हम कहते हैं mass rate of fluid entering entering through AD वो कितना होगा, delta zero rho U D Y, क्योंकि हमारा जो एरिया है इसका डी वाई है, डी वाई। तो मैंने मान लिया जो हमारा mass flow rate AD है वो हमारा निकल के आता है रो यू डी वाई। अगर हम बात करते हैं जो हमारा फ्लो रेट आउट होगा, ये हमारा एंटरिंग फ्लो रेट था, जो हमारा आउट होगा बीसी के द्वारा, वो कितना निकल के आएगा, तो हम कह सकते हैं लीविंग, लीविंग थ्रू बीसी। तुम्हारा जो फ्लूइड लीव कितना होगा बीसी के, सपोज मान लीजिए ये हमारा एक्स है, ये मैंने मान लिया एफ डैश एक्स है, तो हम अगर टोटल बात करें जो हमारा फ्लूइड लीविंग होगा वो हमारा कितना होगा, integration zero to delta rho U D Y plus D D X zero to delta rho u d y. Okay, ये हमारा रहा डी एक्स। ये तो हमारा निकला बी सी। अब हम अगर देखें तो जो हमारा फ्लो रेट है वो डी सी से भी आएगा। ओके, ये हमारा फिगर देखिए, ये हमारा जो डी बी सी हमारा फ्लो रेट आउट होगा वो हमारा ए डी हो गया। कुछ फ्लो रेट हमारा क्या होगा, इस साइड से भी आएगा जो सी डी से है। अगर हम टोटल फ्लो रेट की बात करें तो हमारा टोटल फ्लो, फ्लो रेट क्या निकल के आएगा बी सी का, वो हमारा निकल गया। अगर हम बी सी की फ्लो रेट की बात करें बी सी, तो हमारा क्या निकल गया ए डी प्लस सी डी। हमें फाइंड क्या करना है, सी डी का फ्लो रेट। अगर हमें सी डी का फ्लो रेट फाइंड करना है तो हम क्या करेंगे, C D B C minus A D. अगर हम बी सी माइनस ए डी कर दें तो हमारा सी डी का जो फ्लो रेट है वो हमें क्या हो जाएगा, फाइंड हो जाएगा। तो हम बात करते हैं mass rate of fluid C D. Okay, बात करते हैं तो क्या निकल के आएगा, mass rate of the B C minus mass rate of the fluid A D. तो हमने मैंने बी सी का कितना निकाला था, ये निकल के आया था हमारा zero to delta rho u d y plus d d x zero to delta rho u d y. Okay, ये हमारा क्या रहा d x minus zero to delta rho u d y. अगर हम देखें ये माइनस और ये माइनस हमारा क्या होगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। तो हमारा जो सी डी का फ्लो रेट निकल के आएगा वो हमारा निकल के आएगा d d x zero to delta rho u d y and d x. Okay, अब हम बात करते हैं जो हमारा फ्लो रेट था, इंटरिंग फ्लो रेट था, ये, ये हमारा क्या था, यू था, कैपिटल यू। तो अगर हम बात करें इसके मोमेंटम के बारे में, momentum, momentum rate of fluid entering, entering AD, AD में जो हमारा मोमेंटम आएगा, मोमेंटम क्या होता है हमारा, मास इंटू वेलोसिटी। मोमेंटम क्या होता है, mass into velocity. Mass rate हमने फाइंड कर लिया already, zero to delta rho u and d y. अगर हम इसमें वेलोसिटी का मल्टीपल कर दें तो हमारा ये हमारा निकल के आ जाएगा मोमेंटम। तो हम मोमेंटम की बात करें एडी की, तो हमारा क्या निकल के आएगा, एडी का मोमेंटम वो निकल के आएगा, मैं डिनोट करता हूँ मोमेंटम ए डी से, ये निकल के आएगा A D zero to delta rho U square and D Y. Only हमें क्या करना है, जब मोमेंटम फाइंड करना है तो मास रेट में हमें क्या क्या वेलोसिटी का क्या करना है, मल्टीपल कर देना है। अगर हम फाइंड करें जो हमारा बीसी का था, बीसी का मोमेंटम कितना होगा, तो momentum, momentum rate of fluid through BC, okay. तो हमारा जो बीसी का निकल के आएगा, क्या करना है हमें, सिर्फ वेलोसिटी का मल्टीपल करना है। तो हम देखते क्या है, वो निकल के आएगा BC equal zero to delta rho U square D Y plus D upon D X zero to delta rho U D Y and D X. अब हम बात करते हैं जो हमारा सी डी का, सी डी का हमारा कितना निकल के आएगा, पी सी डी। हमने क्या किया था सी डी के लिए, टोटल के लिए इसको इसको माइनस कर दिया था। अगर इसको माइनस कर देंगे तो ये हमारा कैंसिल आउट हो जाएगा। तो जब कैंसिल आउट हो जाएगा तो हमारा निकल के आया था D upon D X zero to delta and rho U and U D Y, okay. अब ये यू की माया, क्योंकि जो हमारा फ्लो रेट है यहाँ, जो हमारा बाहर का फ्लो रेट है उसकी जो वेलोसिटी हमारी क्या है, यू है, ओके। इसलिए हमने ये, ये लिया है हमारे कैपिटल यू। तो हमारे जो कैपिटल यू निकल के आएगा mass into velocity U D X capital U D Y into D X. अब हम बात करते हैं नेक्स्ट, टोटल हमारा मोमेंटम कितना निकल के आएगा, तो हम कह सकते हैं rate of change of momentum. अगर हम rate of change of momentum हमें पूरा फाइंड करना है तो हम क्या करेंगे, जो हमारी बीसी थी, आउट फ्लो थी बीसी, अगर हम माइनस कर दें एडी माइनस डीसी को तो हमारा निकल के आ जाएगा rate of change of momentum total. तो हम कह सकते हैं, एक मिनट फिगर फिर से आपको बता देता हूँ, जैसे हमें पूरा rate of change of momentum find करना है, ये हमारा बीसी है जो आउट हो रहा था और इन हमारा क्या हो रहा था एडी, एंड ये हमारा बाहर से आ रहा था you velocity से डीसी को। अगर हम इसको माइनस कर दे रहे हैं एडी माइनस डीसी को, तो रेट ऑफ चेंज ऑफ हमारा मोमेंटम हमारा क्या होगा, पूरा फाइंड हो जाएगा। तो हम देखते क्या है, ये हमारा निकल के आएगा BC minus AC minus DC. तो हम इसमें लिख देंगे momentum of rate of fluid through BC and minus AC and DC. तो हम कह सकते हैं इसको P BC minus P AD and P D C. Okay, ये हमारा ए डी है, ए डी। तो हमारा क्या निकल के आया था इक्वेशन में, zero to delta rho u square d y plus d d x zero to delta u square d y into d x minus zero to delta u square d y minus d d x zero to delta u and u d y. Okay, next क्या देखते हैं कि आ, कुछ हमारे इसमें माइनस कैंसिल हो रहा है, ये टर्म और ये टर्म, तो हमारा क्या निकल के आएगा इसमें, निकल के आएगा हमारा डी डी एक्स मैंने कॉमन ले लिया इसमें, तो क्या आएगा जीरो टू डेल्टा रो ये टर्म हमारा ये एंड डी वाई माइनस ये हमारा कैंसिल आउट हो रहा है zero to delta rho u and u d y and d x. तो हम देख क्या रहे हैं, रो रो हमारा क्या हो रहा है, कॉमन हो रहा है, तो rho d upon d x zero to delta rho, एक मिनट, रो हमारा कॉमन हो गया, तो अब यू स्क्वायर यू स्क्वायर, तो क्या हो गया u square minus u u d y and d x. तो हमारा मोमेंटम प्रिंसिपल क्या कहता है, अगर हम बात करें अकॉर्डिंग टू मोमेंटम प्रिंसिपल, हमारा मोमेंटम प्रिंसिपल क्या कहता है कि जो हमारा फोर्स होता है, फोर्स होता है वो rate of change of momentum के इक्वल होता है। Okay, rate of change of momentum के क्या होता है, इक्वल होता है। ये हमारा होता है according to principle of momentum के। तो हमारा जो फोर्स है, हमारा यहाँ फोर्स कौन सा जो हमारा जनरेट हो रहा था वो हमारा कहलाता था ड्रैग फोर्स, क्योंकि जो हमारा फ्लूइड मोशन में था तो एक अपोजिट फोर्स लग रहा था, शेयर फोर्स, वो ही हमारा कहलाएगा ड्रैग फोर्स। तो हमारा जो ड्रैग फोर्स निकल के आता है, हम कह सकते हैं हमारा जो ड्रैग फोर्स है, ओके, ड्रैग फोर्स जो निकल के आएगा F D equal into D x. अगर हम इक्वल कर दें तो हमारी rate of change of momentum कितनी निकल के आई थी, rho d d x zero to delta u square minus u u d y, ये डी एक्स, और जो हमारा फोर्स है वन निकल के आया टाउ डी एक्स। अगर हम इसे माइनस से कर देते हैं, क्योंकि जो हमारी डायरेक्शन है वो हमारी क्या है, अपोजिट है, तो इसे मैंने मैंने माइनस से कर दिया, तो हम डी एक्स और डी एक्स हमारा को कैंसिल आउट हो जाएगा। तो हमारा जो ये निकल के आया टॉर्क, माइनस साइन मैंने इस साइड कर दिया, तो d d x zero to delta u square u and u ये हमारा हो गया डी वाई। अगर हम क्या करते हैं नेक्स्ट अगर हम सॉल्व करते हैं डी डी एक्स, हम क्या करते हैं इसमें you common ले लेते हैं, you square, तो क्या होगा हमें you upon you मिलेगा और माइनस you and you, ये हमारा क्या हो गया डी वाई। नेक्स्ट अगर हम इसे और सॉल्व करते हैं तो हमारा निकल के आता है यू हमारा क्या हो गया बाहर हो गया, zero to delta U and U minus मैंने कॉमन कर लिया यहाँ से and U and U, okay, ये हो गया हमारा डी वाई, माइनस को मैंने मल्टीपल कर दिया इसके अंदर। तो हमारा जो ये टर्म है हमने आगे पढ़ा था, जो मोमेंटम हमारी थिकनेस होती है थीटा जिसे हम डिनोट करते हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो पुराना वीडियो देख लीजिएगा, U and U one minus U upon U D Y, ये हमारी कहलाती है मोमेंटम थिकनेस। तो हम कह सकते हैं कि हमारा जो शेयर स्ट्रेस आ रहा टॉर्क आया वो हमें निकल के आएगा rho U square d theta upon d x, ठीक है। अगर इसे हम और टर्म करें तो निकल के आएगा torque rho U square d theta upon d x. This is called von Karman equation. तो जो वॉन कार्मैन इक्वेशन है वो हम ऐसे ही फाइंड करेंगे। Thank you watching this video, like करें और सब्सक्राइब करें।